जय हिंद दोस्तों, Agniveer Army भर्ती 2023 फाइनली आपका फॉर्म अप्लाई का डेट समाप्त तो हो चुका है और आज की इस वीडियो में जानेंगे आपका एडमिट कार्ड कब रिलीज किया जाएगा, यानी कि कब से आप सभी इसका एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं और इसका एग्जाम डेट जो है कब से शुरू होगा, ये भी आज की इस वीडियो में जानेंगे। और इसके अलावा दोस्तों आप सभी को बता दें, काफ़ी सारे स्टूडेंट का फॉर्म भी आपका रिजेक्ट होने वाला है, तो इसे आप सभी कैसे चेक करेंगे और फॉर्म रिजेक्ट जो है कौन कौन से कैंडिडेट का होगा वो भी आज की इस वीडियो में बताएंगे। तो Agniveer Army भर्ती 2023 की अगर आप सभी फॉर्म अप्लाई किए हैं तो ये वीडियो आपके लिए इंपॉर्टेंट है। और साथ ही साथ आपका जो सीबीटी एग्जाम होगा उस एग्जाम में जो है कितने छात्रों का रिजल्ट रहेगा ये भी आज की इस वीडियो में देखेंगे। तो वीडियो में आप सभी बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए। तो दोस्तों यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं Agniveer Army का ये ऑफिशियली नोटिफिकेशन है और इस नोटिफिकेशन में आप सभी यहाँ पर देखेंगे जो आपका ऑनलाइन एग्जाम है, यानी कि जो आपका सीबीटी एग्जाम है वह 17 अप्रैल 2023 से शुरू होगा। यानी कि भारत के अंतर्गत जितने भी एआरओ है सभी का एग्जाम आपका 17 अप्रैल 2023 से शुरू होने वाला है। यानी कि आपके पास अभी देखा जाए तो मात्र 20 से 25 दिन ही समय बचा है। तो दोस्तों अभी ज़रूरी है आपको मॉक टेस्ट लगाने का, यानी कि मॉक टेस्ट लगाना आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और इसके लिए Oliveboard लाया है आप सभी के लिए बिल्कुल फ्री मॉक टेस्ट सीरीज। आप सभी को बता दें Agniveer Army के किसी भी ट्रेड की अगर आप सभी तैयारी कर रहे हैं तो इस मॉक टेस्ट को आप सभी लगा सकते हैं। और ये मॉक टेस्ट को जो है आप सभी प्रत्येक सप्ताह के सैटरडे एंड संडे को जो है बिल्कुल फ्री में मॉक टेस्ट को अटेम्प्ट कर सकते हैं। और इस मॉक टेस्ट के अंतर्गत जितने भी प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे वह बिल्कुल न्यू पैटर्न के आधार पर देखने को मिलेंगे। जिस तरह से Agniveer Army के एग्जाम में आपका प्रश्न रहेगा उसी तरह के सेम प्रश्न जो है इस मॉक टेस्ट में आपको देखने को मिलेंगे। और आप सभी को बता दें इस मॉक टेस्ट के अंतर्गत ऑल इंडिया के कैंडिडेट जो है पार्टिसिपेट करते हैं। तो इस मॉक टेस्ट में आपको पता चल जाएगा कि ऑल इंडिया में आपका कितना रैंक आ रहा है, इसके अलावा आपका कितना प्रश्न सही हो रहा है, कितना प्रश्न गलत हो रहा है, यानी कि आपके लेवल का पता चल जाएगा। और इसके अलावा दोस्तों आप सभी को बता दें इस मॉक टेस्ट का जितने भी सॉल्यूशन है आपको देखने को मिलेंगे और आपके परफॉर्मेंस का एनालिसिस भी आपको दिया जाएगा। इससे आप सभी अपनी तैयारी को और ज़्यादा बूस्ट कर सकते हैं। ये मॉक टेस्ट जो है आपको केवल सैटरडे एंड संडे को ही आप सभी अटेम्प्ट कर सकते हैं। तो इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या कमेंट सेक्शन के फर्स्ट पिन में भी आपको ये लिंक देखने को मिल जाएगा। डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके आप सभी इस मॉक टेस्ट को दे सकते हैं केवल Oliveboard ऐप पर या इसके वेबसाइट पर। अब दोस्तों यहाँ पे बात करें कि इसका एडमिट कार्ड जो है कब तक आएगा, तो देखिए दोस्तों इसका एडमिट कार्ड की बात करें तो 17 अप्रैल से जो है आपका एग्जाम जो है शुरू होने वाला है। तो इसका एडमिट कार्ड जो है फॉर्म जब अप्लाई किए होंगे तो उस समय ही बताया गया था कि इसका एडमिट कार्ड 10 से 14 दिन पहले आएगा। यानी कि यहाँ पे बात करें तो अप्रैल के जो है फर्स्ट वीक में, आप सभी को बता दें अप्रैल के फर्स्ट वीक में जो है आपको इसका एडमिट कार्ड देखने को मिल जाएगा, यानी कि फर्स्ट वीक में आप सभी इसका एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। तो अप्रैल के फर्स्ट वीक में जो है इसका एडमिट कार्ड रिलीज किया जाएगा इसके ऑफिशियली साइट पर, और वहां से आप सभी इसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो जैसे ही एडमिट कार्ड आएगा आप सभी को बताएंगे कैसे डाउनलोड करना है। अब दोस्तों यहाँ पे बात करते हैं कि इस भर्ती के अंतर्गत जो है फॉर्म कौन से कैंडिडेट का रिजेक्ट होगा। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे फॉर्म रिजेक्ट की बात करें तो आप सभी देखेंगे जो इसका ऑफिशियली नोटिफिकेशन है, इसी नोटिफिकेशन में आप सभी यहाँ पर देखेंगे बताया गया था कि डुप्लीकेट, यानी कि अगर आप सभी मान लीजिए आपका डॉक्यूमेंट पर नेम कुछ और है और आप अपना फॉर्म अप्लाई में नेम कुछ और फिल किए हैं तो इस स्थिति में आपका जो है फॉर्म रिजेक्ट हो सकते हैं। जैसे कि आधार कार्ड पर आपका नेम अलग है और फॉर्म अप्लाई करते समय नेम अगर आपने अलग दिए हैं तो आपका जो है फॉर्म रिजेक्ट कर दिया जाएगा, या किसी भी तरह के डुप्लीकेट डॉक्यूमेंट आप सभी जो है अपलोड किए हैं तो आपका फॉर्म रिजेक्ट हो सकता है। इसके अलावा काफ़ी सारे ऐसे स्टूडेंट होते हैं जो कि फॉर्म पूरी तरह से कंप्लीट नहीं करते हैं, तो वैसे कैंडिडेट का भी फॉर्म आपका रिजेक्ट हो जाएगा। इसके अलावा दोस्तों अगर आप सभी ने फॉर्म अप्लाई तो कर दिए हैं लेकिन दो सौ पचास रुपया का जो पेमेंट था वो पेमेंट अगर आप सभी नहीं किए हैं तो भी आपका फॉर्म रिजेक्ट हो सकता है। तो फॉर्म यहाँ पे जो है आप सभी को बता दें, अगर आप सभी एड्रेस गलत किए हैं या आपका फादर्स का नेम गलत है तो इससे आपका फॉर्म रिजेक्ट नहीं होगा। अगर आपका नेम में कोई भी मिसमैच होगा तो आपका फॉर्म रिजेक्ट हो सकता है, या फॉर्म अगर आप सभी पूरी तरह से कंप्लीट फिल नहीं किए हैं तो भी रिजेक्ट हो सकता है, या पेमेंट अगर आप सभी नहीं किए हैं तो भी आपका फॉर्म रिजेक्ट हो सकता है। तो ये तीन कंडीशन में जो है आपका फॉर्म रिजेक्ट होने की संभावना रहेगा। बाकी जितने भी डिटेल्स है वो अगर आप गलत भी फिल किए हैं तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा, आपका एडमिट कार्ड आ जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे बात करें कि जो आपका सीबीटी एग्जाम है, इस एग्जाम के अंतर्गत कितने छात्र का जो है रिजल्ट रहेगा, यानी कि सीबीटी एग्जाम में कितने छात्र का रिजल्ट दिया जाएगा पीईटी पीएसटी के लिए। तो इसके बारे में तो कोई ऑफिशियली जानकारी नहीं है, क्योंकि आप सभी को बता दें इसमें जो वैकेंसी की संख्या है, यानी कि इस भर्ती के अंतर्गत कितना पोस्ट है उसके बारे में जो है नहीं बताया गया है। तो यहाँ पे आप सभी को बता दें, जैसे कि मान लीजिए जिस भी एआरओ से अगर आप सभी आते हैं उस ए उस एआरओ से जो है टोटल वैकेंसी का, मान लीजिए कि आपके एआरओ से जो है पाँच सौ कैंडिडेट का सिलेक्शन लेना है, तो उस एआरओ से जो है टोटल वैकेंसी का बीस गुना लगभग जो है कैंडिडेट को सीबीटी एग्जाम में पास कराया जाएगा। यानी कि मिनिमम जो है बीस गुना कैंडिडेट को जो है आपके जो एआरओ के अंतर्गत जितना वैकेंसी होगा उसका बीस गुना कैंडिडेट को जो है सीबीटी एग्जाम में पास कराए जाएंगे। क्योंकि अभी जो है फिजिकल में भी काफ़ी सारे बच्चे जो है यहाँ पे आपका रिजेक्ट होंगे, इसके अलावा मेडिकल में भी, तो मिनिमम बीस गुना जो है कैंडिडेट जो है पास होने वाले हैं टोटल वैकेंसी का। तो कोई भी सवाल हो कमेंट सेक्शन में बताइएगा, और जैसे ही इसका एडमिट कार्ड आता है आप सभी को इस चैनल पर वीडियो देखने को मिल जाएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।